Hello students and welcome to our YouTube channel Delhi Institute For Civil Services. I am your educator Nikhil Saini and I am in front of you with another video lecture. तो आज के हमारे इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरीके से roads और highways जो हैं वो extremism को काउंटर करने में हमारी मदद करेंगे, इनका क्या रोल रहेगा। तो इसको अलग-अलग एस्पेक्ट से हम समझने की कोशिश करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से roads और highways हेल्पफुल रहेंगे extremism को काउंटर करने के लिए। Extremism अलग-अलग तरीके के हो सकते हैं, आप चाहे टेररिज्म देख लीजिए या नक्सलिज्म देख लीजिए, हर एक चीज में ये हमारी मदद करेगा। तो सबसे पहला पॉइंट क्या आता है, economic development. अब आप खुद ये चीज समझ के चलिए कि अगर आपको कहीं पे भी इंडस्ट्री लगानी हो तो आप कौन सी जगह इंडस्ट्री लगाएंगे। आप ऐसी जगह इंडस्ट्री लगाएंगे जहां पे किसी भी तरीके से रोड transportation प्रॉपर नहीं है, क्योंकि इंडस्ट्री लगाने के पीछे क्या-क्या कारण हम सोचते हैं। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि क्या वहां पे हमें माल सामान सही से मिल पाएगा। जब हम रॉ मटेरियल को प्रोड्यूस करेंगे, उसको फिनिश प्रोडक्ट बनाएंगे, तो क्या वो फिनिश प्रोडक्ट हम मार्केट तक पहुंचा पाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या आएंगे, roads. डन। जैसे ही हम roads देखेंगे तो roads के बाद हम ये चीज देख पाएंगे कि roads के बाद वहां पे हम देखते हैं इंडस्ट्रीज। अगर आपने कोई भी जॉब इंटरव्यू दिया हो तो आपको इस चीज का ध्यान होगा कि सबसे पहले वो आपसे पूछते हैं कि आप कितनी दूर रहते हैं, आपका घर कितनी दूर है। तो इस चीज को ध्यान में रखा जाता है कि जिसे भी जॉब दी जाए वो प्रॉक्सिमिटी में रहे, पास में रहे, ताकि वो आराम से वहां पे पहुंच जाए और काम हमारा सही तरीके से चलता रहे। तो जब इंडस्ट्रीज वहां पे आएंगी तो वहां पे जॉब्स भी आएंगी, काफी सारी जॉब्स आएंगी, लेबर की आपको जरूरत पड़ेगी, ड्राइवर्स की जरूरत पड़ेगी, हर एक इंडस्ट्री में अलग-अलग तरीके के लोगों की आपको जरूरत पड़ेगी। जब वहां पे जॉब्स आएंगी तो अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो कम हो जाएगा। अनएम्प्लॉयमेंट जब कम होगा तो आप ये चीज जानते ही हैं कि खाली दिमाग शैतान का घर, तो जो गलत गलत विचार आ रहे हैं पहले वही खत्म हो जाएंगे। दूसरी चीज, जैसे ही अनएम्प्लॉयमेंट रिड्यूस होगा उससे दूसरा एक और इंपैक्ट आएगा पॉवर्टी का, पॉवर्टी भी रिड्यूस हो जाएगी। तो ये चीज देख सकते हैं आप, जैसे ही रोड आएंगी, रोड से इंडस्ट्रीज आएंगी, जॉब्स आएंगी, जॉब से अनएम्प्लॉयमेंट कम होगा, अनएम्प्लॉयमेंट से पॉवर्टी कम होगा। और आप ये चीज जानते हैं कि अगर पॉवर्टी और अनएम्प्लॉयमेंट की बात करें तो ये प्राइमरी कॉज है किसी भी extremism का। तो ये चीज आप देख सकते हैं। तो पहला तो पॉइंट हमारे यहाँ पे क्या है कि हम देखेंगे कि economic development आएगा और economic development के आने की वजह से extremism कम हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं और दूसरा पॉइंट समझते हैं कि दूसरा पॉइंट क्या रहेगा इसी के अंदर। सो, दूसरा पॉइंट रहने वाला है social इंटीग्रेशन।
जब roads आती हैं तब आप जाते हैं, मिलते हैं, ठीक है। आपने ये चीज देखी होगी कि पहले के समय में जो है किसी दोस्त के पास जाना, किसी रिश्तेदार के पास जाना बहुत मुश्किल हुआ करता था, पर आज आपके पास इतनी सारी सुविधाएं हैं कि आप तुरंत पहुंच सकते हैं। वही चीज यहाँ पे अप्लाई करेगी, ठीक है। जैसे ही roads आएंगी, roads के साथ बहुत सारी चीजें आएंगी। सबसे पहले तो आप कम्यूट आराम से कर पाएंगे, पहुंच आराम से पाएंगे। दूसरी चीज, roads के साथ ही health care system, health care system, right. उसके अलावा आप बाकी infrastructure देख लीजिए, ठीक है। उसके बाद आप जो है रिलेटिव से मिल सकते हैं। तो ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट क्यों हो जाती है, क्योंकि आपको जब मैं नक्सलिज्म समझा रहा था तब मैंने आपको ये चीज बताई थी कि नक्सलिज्म जो है वो ऐसी जगह को पकड़ते हैं, फर्स्ट स्टेज में ऐसी जगह को पकड़ते हैं जहां पे किसी भी तरीके से कोई भी social इंटीग्रेशन नहीं है, जहां पे कोई भी पहुंच नहीं पाया, क्योंकि वो वहां पे अपनी आइडियोलॉजी को आराम से प्रोपोगेट कर पाएंगे। क्योंकि अगर इस जगह पे जाके मैं ये बोलूं कि सरकार आपके लिए कुछ नहीं कर रही, तो वो लोग उस चीज पे विश्वास कर लेंगे। वहीं अगर अहमदाबाद की बात करें, अहमदाबाद में मैं लोगों को कहूं कि सरकार आपके लिए कुछ नहीं कर रही, तो वो मुझ पे हंसेंगे। तो ये जो social इंटीग्रेशन है बाकी समाज से आपको जोड़ेगा, इस एरिया को बाकी समाज से जोड़ेगा, तो इन्हें मालूम चलेगा कि नहीं सरकार कोशिश तो कर रही है, बट बहुत सारे कारणों की वजह से हम तक वो चीज पहुंच नहीं पा रही है। अगर पहुंचाना चाह भी रहे हैं वो, तो उसके बीच में नक्सलवादी आ जा रहे हैं। तो ये चीज आप देख सकते हैं, social इंटीग्रेशन। तो ये दूसरा पार्ट बनेगा, दूसरा एस्पेक्ट बनेगा इसका। तीसरी चीज आती है गुड गवर्नेंस। जैसे ही हम ये चीज देखेंगे कि roads आएगी, तो roads के साथ साथ जो गवर्नमेंट की गुड्स एंड सर्विसेज हैं जो हम चाहते हैं, गवर्नमेंट से जो हमारी एक्सपेक्टेशन है वो भी हमारे पास आराम से पहुंच पाएगी। गवर्नमेंट से हमारी एक्सपेक्टेशन क्या है कि गवर्नमेंट हमें क्या दे, एम्प्लॉयमेंट, वो हमारे पास आराम से पहुंच पाएगा। दूसरी चीज गवर्नमेंट से हम क्या चाहते हैं, हेल्थ, वो हमारे पास पहुंच पाएगा। सब्सिडी वगैरह रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं वो हमारे तक गवर्नमेंट आराम से पहुंचा पाएगी। तो गुड गवर्नेंस के लिए जो है रास्ता खुल जाएगा। जितनी भी गुड्स एंड सर्विसेज हैं, जितनी भी मान लीजिए जिसकी अपेक्षा हम किससे रखते हैं, सरकार से रखते हैं, वो हम तक आराम से पहुंच पाएंगे। ठीक है, ये आप यहां पे देख सकते हैं। अब आगे चलते हैं और दूसरा एक और एस्पेक्ट इसका समझते हैं, फिर हमारे लेक्चर को हम कंक्लूड करेंगे। फिर है कल्चरल exchange. एक चीज आप मानेंगे कि नहीं कि आप ये चीज देखी होगी आपने कि किसी दूसरे के कल्चर के लिए हमारे अंदर प्रीजुडाइस होते हैं, मतलब हमें लगता है कि उनका कल्चर जो है या तो किसी एस्पेक्ट में खराब है तो हम उसे समझने की कोशिश नहीं करते, पर जब हम उस व्यक्ति के साथ बैठते हैं, उन, उन कल्चर के लोगों के साथ बैठते हैं, तो हमें समझ आता है कि इसके पीछे हिस्टोरिकल रीजन क्या रहे।
आखिरकार उनका कल्चर जैसा है वैसा क्यों है, उसके पीछे कारण क्या रहे। तो जब हमें वो कारण मिलते हैं, जब हम उनके साथ बैठते हैं, उनके साथ खाते हैं, ठीक है, तब उससे होता क्या है कि कल्चरल exchange होता है और जो हमारे मन के अंदर पूर्वाधार होता है, प्रीजुडाइस होता है, वो खत्म हो जाता है। और उसी की वजह से हमें क्या लगता है कि वो भी हमारे जैसे ही व्यक्ति हैं, वो भी हमारी तरह ही रहते हैं, वो भी हमारी तरह ही खाते हैं, बस कुछ कल्चर अलग हो चुका है। कल्चर कैसे अलग होता है ये भी चीज मैंने डिस्कस की हुई है। ज्योग्राफी की वजह से कल्चर अलग होता है। जिस जगह की जिस तरीके की ज्योग्राफी होगी वहां का कल्चर वैसा होगा। आप देखिए जिस तरीके के कपड़े जम्मू कश्मीर में पहने जाते हैं, क्या वैसे कपड़े गुजरात में पहने जाते हैं? नहीं। तो वो कल्चर ऐसा क्यों डेवलप हुआ? वो कल्चर ऐसे डेवलप होने के पीछे कारण था वहां की ज्योग्राफी। तो जब हम इस तरीके से लोगों के साथ मिलते हैं, हमारा कल्चरल exchange होता है, तो हम उन्हें ज्यादा बेहतर तरीके से समझते हैं और हमारे मन में जो पूर्वाधार होता है, जो प्रीजुडाइस होता है, वो खत्म होता है और इसी कारण से extremism भी खत्म हो जाता है। फिर बात आती है टूरिज्म की। जहां टूरिज्म होगा वहां टेररिज्म नहीं होगा, ये चीज ध्यान रख के चलिएगा। टूरिज्म, हम घूमने कहाँ जाते हैं? हम घूमने कभी ऐसा तो बोलेंगे कि नहीं आतंकवादी इलाके में चलो घूमने चलते हैं। हम घूमने ऐसी जगह में जाएंगे जहां पे शांति होगी। और जो इंसान टूरिज्म से पैसे कमा रहा है वो इस चीज का ध्यान रखिएगा कि कभी भी अपने टूरिस्ट को परेशान नहीं करेगा। मैं एक जगह पे घूमने गया था तो वहां पे क्या है, रिक्शा वाला कहीं और चला गया था। यूजुअली होता क्या है कि आप जब साइट सीइंग कर रहे होते हो तो उन्हें बीच में समय मिल जाता है, तो उस समय में उनके मन में ऐसा होता है कि जब तक ये साइट घूमते हैं हम दूसरी सवारी को छोड़ के आ जाते हैं। तो मैं कुछ समय के लिए थोड़े टेंशन में आ गया, बैग वगैरह मैंने रिक्शा में छोड़ा हुआ था, तो मैंने आसपास पूछा कि कहाँ चली गई वो रिक्शा, तो उन्होंने कहा कि आप टेंशन मत लो, वो यहाँ आ जाएगा, अभी नहीं आएगा तो पंद्रह बीस मिनट बाद आ जाएगा। और एक्चुअली वैसा ही हुआ। तो आप ये चीज देख सकते हैं, किसी भी तरीके की एंटी social elements ऐसी जगह नहीं पनपते जहां टूरिज्म ज्यादा है। क्यों? क्योंकि टूरिज्म का जो सारा कॉन्सेप्ट है वो ट्रस्ट के ऊपर चलता है। अगर एक बार वहां पे किसी के साथ कोई भी गलत चीज हुई तो अगली बार कोई भी टूरिस्ट नहीं आएगा। तो ये भी extremism कम करता है। जहां पे टूरिज्म फलेगा फूलेगा वहां पे क्या होगा, extremism कम होगा। और टूरिज्म कहां फलेगा फूलेगा, जहां पे roads होगा। आप मेजोरिटी जगह देखिए जहां पे roads बेटर हैं, जहां पे आप आराम से पहुंच पाएंगे, जहां पे आपको लोकेलिटी अच्छी मिलेगी, वहां पे पहुंचेंगे। और जब roads और infrastructure बहुत ही बेहतरीन होगा, वहां पे highways बहुत अच्छे होंगे, तो आप ज्यादा से ज्यादा उस जगह पे जाएंगे। तो इसके लिए हम कह सकते हैं, ये चीज भी हम कनेक्ट कर सकते हैं कि ये टूरिज्म को प्रमोट करता है और टूरिज्म अल्टीमेटली क्या करता है, रेडिकलिज्म को, extremism को कम करता है। ठीक है, I hope आपको ये चीज समझ आई होंगी। इतने सारे पॉइंट है जिसकी वजह से हम ये कह सकते हैं कि roads और highways जो हैं हमारे लिए प्राइम इंपॉर्टेंस के हैं। So this was all about today's video lecture. मुझे उम्मीद है कि आपको मजा आया होगा, आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Delhi Institute For Civil Services को। Thank you very much और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.